Hey guys, welcome to this video आज के इस वीडियो में उन लोग को बहुत जादा help होने वाला है जो लोग website बनाते हैं और Google AdSense का उन्हें approval नहीं मिलता है तो आज के इस वीडियो को अच्छे से देखें क्योंकि मैं Google AdSense के approval ना मिलने पर जो Google AdSense के alternatives होते हैं उनके उपर एक सीरी चलाने वाला हूँ ऐसे बहुत सारे Ad Networks है जिनके थुरू आप लोग अपने website को monetize कर सकते हो अगर Google आपको approval नहीं देती है तब भी ठीक है तो एक एक करके हम लोग अपने चैनल पर वीडियो बना रहे हैं उसके उपर और तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो यार क्योंकि ऐसे ही आप लोग के लिए important वीडियो हम लोग डालेंगे और डालते रहते हैं obviously तो चलिए आज के इस वीडियो में टाइम नहीं waste करते वे देख लेते हैं upload के बारे में upload.io एक website है यह basically इसमें क्या कर सकते हो न यह website उन लोग के लिए काम आएगा जो लोग ऐसा website बनाता है जहां पर कोई PDF, songs, movies या downloadable कोई चीज upload होते है ठीक है तो उस तरीके के website के लिए यह वाला ad network काम आएगा हाँ अगर आपका website blog मतलब blogging है या फिर news वाली website है तो फिर यह website फिलहाल कोई काम का नहीं है आपके लिए उसका भी alternative मिल जाएगा उन टैक के websites के लिए alternatives है तो मैं आगे जाके बनाने वाला हूँ वैसे भी तो फिलहाल हम लोग downloadable website के लिए यह alternative है और देख लेते हैं कैसे आपको अपने files को monetize करने है देखो बहुत ही सीधा तरीके से अगर मैं आपको बताओ जैसे कि यह एक blog है यह website है आप कहलो ठीक है तो यहाँ पर यह website कैसे monetize हुआ है add के थुरू आप लोग यहाँ पर देखो ठीक है यह जो website है यह website add के थू तो monetize हुआ है एक post open करते हैं तो पता चलेगा तो देखो यहाँ पर advertisement आ रहा है और यहाँ पर भी advertisement आ ठीक है और नीचे भी advertisement आ रहा है यहाँ पर भी आ रहा है तो यह है monetization का एक method बट downloadable website में किस तरीके सा आप monetize कर सकते हो अगर माल लिजिए add network नहीं भी बतब यह जो banner ads display ads आता है अगर यह सब ads नहीं भी आप लोगों का google की तरफ से मिलता है तो भी आप लोग अपने website को monetize कर सकते हो ठीक है अब कैसे कर सकते हो मैं आपको जस्ट एक बार थोड़ा सा demo देता हूँ for example देखो आप लोग माल लिजिए कि songs downloading website आप लोग ने चालो गिया ठीक है तो उस website में banner ads, display ads, google के नहीं दिखाना है कोई दिक्कत नहीं है आप जो songs या movies जो भी upload करोगे आप लोग इनके website पर upload करोगे upload.io इस website पर upload करोगे और उसके बाद जो upload करने के बाद जो link मिलेगा वो link आपको basically अपने website में देना है ठीक है तो मैं आपको दिखाऊंगा अभी और उसके बाद आप लोग को एक-एक download करने का पैसा मिलेगा for example मालेजे आपके website में 100 visitor आए ठीक है उनमें से 10 लोगों ने 10 गाने download किये ठीक है तो download जब वो लोग करने जाएगा तो वो लोग इनके website में आ जाएगा आप लोग जो upload करके link दोगे ना इनके website पर आ जाएगा और फिर वो लोग जो है यहां से download करेंगे अपने files को तो यहां पर ही उनको basically कुछ ads देखने को मिलेंगे ठीक है और ads देखने को मिलेंगे तो फिर उसका commission आपको यहां पर मिलेगा dashboard तो सबसे पहले तो देखें आपको sign up कैसे करना है sign up basically आपको मैं नीचे description में website का register करने का link द दाल दीजीगा तो यहां पर हम लोग password डाल देंगे और यहां पर हम लोग payment info डाल देंगे ठीक है यहां पर देखें PayPal और बहुत सारे options है तो मैं यहां पर PayPal select कर लेता हूं मेरे बस PayPal का ID है अगर आपके बस नहीं है तो आपको बनाना पड़ेगा तो यहां पर जैसे मैंने अपना PayPal का ID डाल दिया है और यहां पर PayPal select कर लिया है और यहां पर इस capture को फिल अप करने के बाद register पर क्लिक करते हैं ओके फिर से एक बार capture फिल अप करके दिखता है और यहां पर सबसे अच्छी बात होती है कि आपको 40 नहीं अप्लोड करने के लिए ठीक है आप अगर ज्यादा फाइल अप्लोड करोगे ना तो आपको स्पेस खरिदना पड़ेगा बट डोंट वरी 49 जीवी का स्पेस बहुत ज्यादा होता है ज्यादा टेंसर नेने की ज़रुवत नहीं है और यह जो देख रहे हो माई तो यहाँ पर दिखेंगे आपको अभी नो फाइल अप्लोडेट पर दिख रहा होगा फॉर एक्जामपल ना माली जी हम लोग एक सौंग्स का वेबसाइट बनाते हैं तो एक में मैं ब्लॉगर.com में जस्ट एक्जामपल के लिए दिखाता हूँ ठीक है तो यहाँ पर दे लिए एक नया गाना आया है तो इसी को कर लेते है फिलहाल और यहाँ पर टाइडल हमने दे धिया है इस गाने का और यह गाना हम लोग डाउनलोड कर देब करएका तो तो यह काम हो चुका है अभी हम लोग यहां पर क्या करेंगे अपना देखिए जैसे ही आपका वेबसाइट होगा उस हिसाब से आपको करना है मैं तो आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ ठीक है तो यहां पर डाउलोड नाव टेक्स लिखके आप लिंक दे सकते हो या फि तो देख लेते हैं सायद मेरे पास औरेडी डाउलोड नाव बटन का फॉटो होगा इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसे मिल जाएगा यह सौरी डाउलोड नाव आप गूगल से इस फॉटो को डाउलोड कर सकते हो ठीक है तो जैसे यह वाला फॉटो ह तो अभी देखे हम लोग करेंगे क्या तो सबसे च्वहले से देख रहता है डाउंलोोड हुआ कि नहीं अब क्या करेंगे अब क्या यह जाएंगे अपिलोड फाईस पर ? अप्लोट फाइल पर जाने के बाद यहां पर हमें अपना जो फाइल है वो डाउनलोट करना है तो यहां पर क्लिक करते हैं और उस फाइल को आपने कंप्यूटर से यहां पर हमने डाउनलोट करके रखा हुआ है तो देखिए यहाँ पर हमने डाउंलोड करके रखा हुआ था और start uploading पर click करते हैं तो जैसे start uploading पर click करेंगे यह बहुत ज़ली upload हो जाता है क्योंकि इनका server काफी ज़्यादा fast होते हैं और यहाँ पर हमने download link मिल चुका है ठीक है तो इसको क्या करेंगे कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद हम लोग अपने इस वाले download बटन पर link पेस्ट करेंगे अब देखो songs downloading website कैसे बनाते हैं उसके उपर मैंने एक video बनाने का decision लिया है बहुत अच्छी तरीके से बनाना सिखाऊंगा यह तो जस्ट ऐसे डेमो है तो यहाँ पर simply publish कर देता है माल लीजिए यह वाला गाना हमने publish कर दिया इनके link के साथ यह यहाँ पर जो link मिला हमें upload करने के बाद उसके साथ अब यहाँ पर क्या माल लीजिए आपका website को यह विजिट किया ठीक है तो उसको यह गाना दिखा उसको यह गाना देखने के बाद वह open किया और वह open करने के बाद अब क्या होगा वह download now पर अगर माल लीजिए click किया ठीक है तो उससे कुछ इस तरीके का page देखने को मिलेग ठीक है अब वह डाउनलोड करने के लिए थोरा सा वेट करना होगा उसको मतलब जो भी प्रोसीजर है वह उसे फॉलो करना होगा जैसे वह फ्री डाउनलोड पर क्लिक करेगा वाइस कुछ इस तरीकी का पेज आपन होगा बेसिकली आपको अपने वेबसेट में एक हर डाउनल करना है तो उसके बाद यूजर भी अगर यूजर को पता नहीं होगा कि इससे कैसे डाउनलोड करते है तो वो लोग उस वीडियो को दिखे सीख लेंगे और उसके बाद फ्यूचर में वो लोग आपके वेबसेट से इसली डाउनलोड कर पाएंगे अब देखो अगर आपक अगर देखो अब अगर देखो, रिपोर्ट्स पर जाके मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर अभी फिलहार रिपोर्ट्स सो नहीं होगा, क्योंकि यह इंस्टेंट अभी-अभी मैंने किया है, अब यह मत सोचना कि आप खुद डाउनलोड करोगी और आपका पैसा यहाँ पर एड होता ठीक है, ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, बिकाज यह लोगों का जो ट्रैक्निंग सिस्टम है, वो काफी ज्यादा मतलब अच्छा है, वो लोग आई-पी अड्रस से देख लेता है कि किस तरीके से कौन डाउनलोड करता है, कौन नहीं, तो रिपोर्ट्स आप लोगों को समझ लिंक फिर से लेना चाहता हो, तो यहाँ पर राइट क्लिक करके लिंक हम लोग ले सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर लोग आउट करके दिखा देता हूं कि एक-एक डाउनलोड का आपको कितना मिलता है इस पे, तो मेक मने पर क्लिक कीजिए, और यहाँ पे यह वाला पेज आपको समझ में नहीं आएगा, तो मैं आपको बता दू, यह सब है क्या, देखो, बिसिकली आप लोगो को यहाँ पर देखने का मिलेगा, जैसे युनाइटेट स्टेट्स, कैनेडा, स्विजर लेंड, यह सब जगह टियर एक कहलाता है, ठीक है, उसके बाद अगर लिजे, युएसे से, और यह सब MB के उपर डिपेंड करता है, ठीक है, जैसे हमारा 8 MB का फाइल था, जिरो से 500 MB में वो गिन आएगा, ठीक है, वो आएगा, आएगा, ठीक है, तो जैसे 8 MB का फाइल था, तो यह वाला देखना होगा, तो अगर USA से माल लिजे, वो वाल लोड कर पाएगा, और आप भी फ्री में पैसा कमा पाऊगे, tier B से 5 डॉलर अल्मोस मिलेगा, और tier D से अल्मोस 2 डॉलर मिलेगा, ठीक है, तो मानके चलिए 2 डॉलर कभी-कभी होता है, कभी-कभी इससे भी जादा होता है, या कभी-कभी इससे भी कम होता है, अगर हम लोग लोग मान लेते हैं, ठीक है, विससे तो 2 डॉलर का प्राइस जो होगा, वो around 144 रॉपया का होगा, लेकिन मान लेते हैं, कि 100 रॉपया अगर बनता है, 1000 डाउनलोड पे, तो आप समझ सकते हो कि कितना अच्छा है, 10-10 डाउनलोड में एक-एक रॉपया बनेगा, तो आपको क आपको बस अपना website को promote करते रहना है, traffic लाना है, कैसे भी करके, डाउनलोड करवाना है, ठीक है, all right, तो यह सब आप लोग देख लिजेगा, यह सब जैसे upload करना मना है, यह है, वो है, तो यह सब basically आप लोग देख लेना, कैसे आप लोग को क्या करना है, ठीक है, so I think आप ल आप लोग, इन लोग के website में traffic भेज रहे हो, और इन लोग का website के through, add भी run हो रहा है, और आपका file भी download करवा दे रहा है, तो यह लोग को भी पैसा बन रहा है, और आप लोग अभी यह लोग पैसा बना के दे रहा है, तो यह एक commission based network है, ठीक है, तो ऐसे करके, आप लोग basically इ और और भी add networks और भी monetization methods के लिए इस channel को जरूर subscribe करें, मैं एक एक के उपर video बनाने वाला हूँ,